श्री शिवाय नमस्तु ब्याम हरहर महादेव तो कैसे आप सब देखिए आज का ए वीडियो अब सभी लोगों के लिए बहुती जादा विशेश होने वाला है बहुती जादा खास होने वाला है देखिए हम सभी जानते हैं कि कल पांच दिसंबर को मंगलवार के दिन अस्टम मास की अस्टमितिती वो भी मंगलवार के दिन ये हमारे जीवन के सारे अमंगल को दूर कर देती है और जीवन में मंगल ही मंगल करती है इसलिए हमें इस मंगलवार की बहुती पावन सितिती पर और इस पावन से दिन पर बहुती सुन्दर सा उपाए करना है जो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो देखिए यह उपाई विशेशकर किन लोगों को करना जाए यह उपाई विशेशकर उन लोगों के लिए है जिन लोगों के जीवन में बहुत अधिक संकटे है यानि कि उनको वो चारो तरफ से विपदाओं ने घेरा हुआ है, उनके जीवन में कोई ना कोई परेशानी हमेशा लगी रहती है, चाहे वो धन से जुड़ी हुई हो, चाहे वो संतान से जुड़ी हुई हो, चाहे वो विवास से जुड़ी हुई हो, या चाहे वो वैपार से जुड़ी हो, यानि किसी भी प्रकार की आपके जीवन में परिशानिया है और आप चाहते हैं कि वो आपके जीवन से दूर हो जाएं यानि कि आपका वैपार अच्छा नहीं चल रहा और आप चाहते हैं कि आपका वैपार ठीक चलने लग जाए या फिर आपके बच्चों की शादी में अर्चने उत्पन हो रही है उनका विवा नहीं हो पा रहा है तो आपको यह उपाई करना चाहिए या फिर आपके जीवन में धन का अभाव है माता लक्ष्मी जी की आपके जीवन में कृपा नहीं है मार्कशीश मास की अस्टमीतिती जो की बहुती ज़ादा खास होती है और देखिए इसी मार्कशीश मास की अस्टमीतिती पर आपको करना है ये सुन्दर सा उपाए ये उपाए हमने पूच्य गुरुदेव की ही कथाओं को सुन करके समझ करके आप सभी को भी मैं समझाने का पूरा प्रयास करूंगी लेकिन उससे पहले इस वीडियो को आप सब सरूर लाइक कीजेगा और यदि भगवान शिर्के सचे बगते हैं तो चैनल को सरूर सब्सक्राइब करें एक ये हमारे शनातम धरम में कहा जाता है धरम शास्त्र में वर्नित है कि जो मंगलवार का दिन होता है ये हनुमान जी को पोहत प्रय होता है यानि मंगलवार का जो दिन होता है ये हनुमान जी को समर्पित होता है और हनुमान जी जो है वो भगवान शिव के रूद्र अवतार है और देखिए हनुमान जे जो होते हैं, वो हमारे जीवन से कस्टों को दूर करते हैं, हमारी विपदाओं को दूर करते हैं, हमारे जीवन के संकटों को दूर करते हैं और इसलिए हमें आज के दिन, यानि मंगलवार की अस्टमी दिधी पर करना है ये सुन्दर सा उपाई किस परकार से करना है अब आपको ये समझ जाएं तो देखे इस उपाई के लिए हमें क्या क्या समगरी लेना है सबसे पहले हमें वो जान लेना है तो देखे इस उपाई के लिए सबसे पहले हमें लेना है मात्र एक धतूरा एक धतूरा ले लेना है हमें और इसी के साथ हमें लेना है थोड़ा सा यानि कि बिल्कुल थोड़ा भी नहीं थोड़ा सा हमें ले लेना है लाल चंदन ठीक है ना और इसी के साथ हमें लेना है एक एक ढया, तो आपको अरपित करोगे तो इस वाद का धियान रखना कि जो धतूरे की डंडी है वो आपकी और होनी जाहिए जिस तरफ से भी आप धतूरे को अरपित कर रहे हैं तो जो डंडी का इस्सा है वो आपकी और होना ची इस प्रकार से आपको यह थुछा भगवान शीव के शिभलिंग पे अरपित कर देना है ठीकेना अपनी मनोकामना को पोल करके यानि कि आप य यह उपाए चिसition. पिमनुकामणा के लिए आप एपको और ना क्या और चाहे हैं और एक खतूरा भगवान शीव के 説िंग पर अर्पित अब अब आपको पास तो ये लाल चंदन को आपको लेना है और पूरे या लड़ा तो यह लेना है और पूरे यह लाल जाद ही लेना है तो यह अ में दो हुआ च्ड़ को यह लो event लेना एक टांपे टांपे पात्र में आप पूर लाल चंदन Drive देना इसके जल के अंदर थीक है ना तो जो जल का कलर है वह लाल हो जाएगा एक तूछ chamado दालने हिए अब आपको क्या करना है आपको यह अपने हाथ में रखना है पात्र और यह आपको फिलकुल पतली धारा के शाहरा के साथ जो धथोर आप bardic शिव के शिवलिंग पर समर्पित करना है लेकिन डायरेक्ट आपको शिवलिंग पर समर्पित नहीं करना आपको पहले धतूरे पर करना है और देखिए धतूरे से हो करके ये जल शिवलिंग पर हो करके जलाधारी पर जाएगा तो आपको इस प्रकार से बिल्कुल पतली धार में धन की समस्या है या कर्ज की समस्या या किसी भी प्रकार की समस्या है तो वो सारी समस्या आपके जीवन से दूर होंगी इसलिए आपको रिण मुक्तेश्वर महादेव के नाम का समरण करना है और आपको पूरा ये एक लोटा जल समर्पित कर देना है और अपनी जब आप समर्पित कर दें उसके बाद आपको अपनी मनोकामना बोलनी है जिस भी मनोकामना से आपने इस उपाय को किया है यदि आपके जीवन में कर्ज की समस्य है तो आपको वह बोलना है यदि धन की आप कामना करते हैं तो आपको वह ब कार से आपको आज के दिनी यानि मंगलवार की अस्टमी दिदी पर ये सुन्दर सा उपाई करना है आपने जिस भी कामना के साथ ही उपाई किया है वो निश्चित रूप से कुछ ही समय के बाद अवश्य परिपूर हो जाएगी इतना विशेश ये उपाई है जो प्रतेक व् शिवाए नमस्तु ब्याम हर हर महादीब